Hello everyone, welcome back to our YouTube channel letslearnfromhome. My name is तनु राय और हम class one sorry class7thhistory का चैप्टर वन हज़ार वर्षों के दौरान हुए परिवर्तन की पड़ताल का पार्ट टू करेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। पार्ट वन में आपको हिस्ट्री या इतिहास क्यों इम्पोर्टेंट है, कैसे इसका विकास हुआ, नाम वगैरह, मैप्स, स्रोत, ये सब चीज़ें मैं बता चुकी हूँ। तो अब हम इसका देखेंगे कि इतिहास तो बदला, समय के साथ उसमें बदलाव आ रहे थे, तो कैसे नए सामाजिक और राजनीतिक ग्रुप्स बनने लगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने एक टाइम पीरियड लिया है सात सौ से सत्रह सौ पचास का, ताकि हमें मध्यकाल का जो इतिहास है वो पढ़ने में बहुत ज़्यादा आसानी हो। बहुत छोटा सा टाइम पीरियड है, मतलब ऑफ कोर्स देखने में मिल रहा है, लेकिन इसका, इसको हम इतने इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ेंगे ताकि आपको चीज़ें याद हो जाए। देखिए, जब हमने प्राचीन इतिहास पढ़ा क्लास सिक्स में, तो हमने क्या देखा कि लोग पहले कैसे झोपड़ियों में रहते थे, वो अपना खाना जानवरों से लेते थे, फिर धीरे धीरे उन्होंने उगाना शुरू किया, फिर वो बेचना शुरू किया। अब हम देखेंगे कि कैसे राजा महाराजाओं ने अपने जो राज्य हैं इनका विकास किया, उनको कैसे आगे बढ़ाया और कैसे दुनिया के दूसरे दूसरे देशों तक अपनी बातें, जैसे बुद्ध धर्म है, बुद्ध धर्म जब बना, नया नया बुद्ध धर्म आया, जब आपको पता होगा कि आज के टाइम में बौद्ध धर्म ऑलमोस्ट पूरी दुनिया में है और कोई ना कोई व्यक्ति तो बौद्ध होता ही है किसी देश का, ये तो पक्का है। तो हम यही जानेंगे कि कैसे भारत से कोई चीज़ें निकली और पूरी दुनिया में भी फैली। ये पूरे इतिहास को बदलने का जो प्रोसेस हम उसमें पढ़ेंगे, जैसे कि जो बहुत बड़े बदलाव, जो बड़े, पहले हम बड़े बदलावों को देख लेते हैं ताकि हमें चीज़ें बहुत ईजी समझ में आ जाए। वो ये था कि नई प्रौद्योगिकी बनी। अब इसका देखो क्या कारण है नई प्रौद्योगिकी का, कि पहले के टाइम में अगर किसी को खेत से सिंचाई करनी है, खेतों में सिंचाई करनी है, यानी पानी देना है अपने खेतों में, तो वो नदियों के पास जाके ही अपने खेत, अपने ज़मीन बनाता था, वहाँ पे उगाता था। उसके बाद उसने पतली पतली सी डंडियाँ बनाई ताकि वो अपने खेतों तक पानी को पहुँचा सके, नदी के पानी को। ये हुआ, नए विचार आए। नई प्रौद्योगिकी में हम ये भी देखेंगे कि कैसे इतनी सुंदर सुंदर उन्होंने भवन बनाए, इतनी सुंदर चीज़ें देखने की बनाई। हम जब घूमने जाते हैं ये सब चीज़ें उसने बनाई। जैसे मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, लाल किला सबसे और ताजमहल बहुत सुंदर चीज़ों में से एक है जिसे शाहजहाँ द्वारा बनवाया गया है। या कुतुब मीनार, जंतर मंतर आप गए होगे तो आप देख के एकदम हैरान कि इतनी सुंदर चीज़ें उन्होंने कैसे बना दी, कौन होते थे ये लोग। तो ये चीज़ें प्रौद्योगिकी का ही एक तरीका है। अब नए विचार, अब नए विचार होंगे तभी तो नई प्रौद्योगिकी होंगी। नए विचार मतलब कि अब वो कुछ नया सोच रहे हैं, नया चीज़ लिख रहे हैं, उनके पास ऑप्शंस हैं नई चीज़ों, जैसे बहुत, जैसे आपने कबीर की वाणी सुनी होगी, रहीम के दोहे सुने होंगे, ये नए विचारों में ही तो आते हैं। नए तरह के धर्म आए, उन्होंने नई बातें सिखाई कि आपको कैसे विकास करना है, ये सब चीज़ें। जैसे आपने को पता होगा कि जीरो की शुरुआत किसने की, आर्यभट्ट ने की। तो ये नया विचार ही तो है ना एक, तो यही चीज़ हम जानेंगे।
या नई फ़सलें, अब सिर्फ़ चावल, गेहूँ, बाजरा, मक्का नहीं उगा रहे हैं लोग, अब सब्ज़ियाँ भी खा रहे हैं, अब फल भी खा रहे हैं इस समय में। लोग उनका सिर्फ़ व्यापार, उनको सिर्फ़ खाने के लिए नहीं उगा रहे, फिर उनका व्यापार भी कर रहे हैं और वो और भी दूसरे देशों से अल्लाह अल्लाह के देख रहे हैं कि कैसी, किस प्रकार की सब्ज़ियाँ या फ़सल उगाई जाती है। जैसे बा, जैसे मक्का है, मक्का कहाँ से आया, ये हम इसमें जानेंगे। और इसमें नहीं है तो हम आगे वाले चैप्टर्स में जानेंगे कि कैसे और भी ज़्यादा जो दूसरे फ़सल हैं, सब्ज़ियाँ हो गई और आलू, जैसे आलू भारत का नहीं था, वो ऐसा माना जाता है आलू बाहर से आया हुआ है भारत में, तो कौन उसे लाया, क्यों उस आज ये समय में इतना इम्पोर्टेंट हो गया, ये इतिहास में ही तो हुआ है, तभी तो हमें ये चीज़ें देखने को मिल रही है। तो इतिहास बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर हमें जानना है आज के समय में कुछ भी अगर हमें जानना है तो एक बार हम इतिहास को देख लेते हैं कि उसके पीछे कारण क्या रहा है। अब नई संस्कृतियाँ, सोचिए कि आज के समय में जैसे पंजाबी, बंगाली, गुजराती, मराठी है, तो हम ये जानेंगे कि ये इन लोगों की शुरुआत कैसे हुई, इन्होंने कैसे अपनी भाषाओं का विकास किया। जैसे बंगालियों में जो दुर्गा पूजा बहुत फेमस है, या फिर महाराष्ट्र में गणेश पूजन इतना फेमस है, वो क्यों हुआ, क्या इसके पीछे का कारण था, लोग इतना क्यों नहीं मनाते, ये चीज़ें हम इसमें जानेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें हमें देखने को मिलती है कि समय के साथ चीज़ों में बदलाव आ रहा है। हम इंग्लिश लैंग्वेज भी पढ़ते हैं आज, तो लैंग्वेजेस भी तो एक संस्कृति ही हुई ना। अंग्रेज़ भारत में आए, उन्होंने लोगों को इंग्लिश सिखाई, उन्हें इंग्लिश पढ़ने के लिए बोला गया, तो आज के समय में फिर वो चीज़ कंटिन्यू रही, फिर आज के समय में हम इंग्लिश पढ़ते हैं और एक बहुत इंपॉर्टेंट लैंग्वेज भी बन गई है। तो ये चीज़ें नई संस्कृतियों में ही तो आ रही है। ऐसे ही नए आवास, अब लोग सिर्फ झोपड़ियों में नहीं रह रहे हैं, ठीक है। जो गरीब लोग हैं वो भी झोपड़ियों पर छोड़ चुके हैं कि भाई बार बार आंधी तूफान जैसी चीज़ें आ जाती है, कभी बारिश आ जाती है, हम तो परेशान हैं इनसे, हम तो अब घर बनाएंगे, पक्के ईंटों वाले घर बनाएंगे। जैसे आज के समय के घर होते हैं, एक मंजिल, दो मंजिल, या फिर राजाओं के बड़े बड़े सुंदर सुंदर महल होते हैं। जैसे कि आपने पिक्चर देखी होगी अभी ये वाली पद्मावत या फिर बाजीराव मस्तानी, वहाँ पे कितने सुंदर सुंदर महल दिखाए जाते हैं। तो ये राजाओं वगैरह के महल हुआ करते, तो ये आवास में ही तो आते हैं। अब नई जीवन प्रणाली, अब लोगों ने नया जीवन तरीका देख लिया जागने का, मतलब जीवन कैसे जीना है। कुछ लोग लेट से जाग रहे हैं, कुछ लोग जल्दी जाग रहे हैं, उनका कैसे काम करना है, कौन लोग काम पे जाएंगे, कौन घर पे रहेगा, बच्चों की ज़िम्मेदारी किसके पास होगी, किसके पास नहीं होगी, ये पूरा जीवन तरीका ही है। उसी प्रकार हम यहाँ पर देखेंगे पर्यावास क्या होता है। पर्यावास का मतलब होता है किसी भी क्षेत्र के पर्यावरण और वहाँ के रहने वाले लोगों का सामाजिक और आर्थिक जीवन। जैसे आपको मैं बता देती हूँ कि आर्थ, जैसे आर्थिक का मतलब होता है पैसे, व्यापार, ये सब चीज़ें आर्थिक जीवन में आती है। अगर कहीं व्यापार नहीं होगा तो वहाँ पे कोई व्यक्ति क्यों रहना चाहेगा। आप भी एक बार सोचिए, अगर आपके इलाके में कोई दुकानें नहीं होंगी, किसी भी प्रकार की दुकानें नहीं होंगी, तो क्या आपको वहाँ पे रहने का मन करेगा? आपको कुछ ज़रूरी सामान लेना है तो आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, आपके पापा ऑफिस से लेते वक्त आए, या फिर आपको कहीं बड़े भैया वगैरह के साथ बाहर जाना पड़ेगा तभी आप वहाँ से लेंगे। तो ये बताता है कि आपका आर्थिक जीवन वहाँ पे अच्छा नहीं है, सामाजिक जीवन भी फिर इस प्रकार अच्छा नहीं हो सकता है।
ऐसे ही है सामाजिक व्यवस्था। अब यहाँ सामाजिक व्यवस्था देख लेते हैं। जैसे आज के टाइम में कई प्रकार के धर्म हैं, इसी प्रकार की जातियाँ भी हुआ होती हैं, जैसे कि ब्राह्मण, शूद्र, क्षत्रिय, वैश्य, इस प्रकार की जातियाँ होती हैं। तो पहले ही कर्म के आधार पे होती थी कि जिसने जो सा काम किया तो ब्राह्मण का काम पढ़ाने का होता था, तो इसलिए वो ब्राह्मण हो गया, पाठ पूजा काम होता था। क्षत्रिय जो राजा वगैरह होते हैं वो क्षत्रिय होते हैं। वैश्य जो होते हैं जो व्यापार वगैरह करते हैं, ठीक है, दुकान चलाना ये सब उनके मतलब। शूद्र जो बाकी जो बचे काम होते थे वो शूद्रों के पास होते थे। ये पहले था कर्म आधारित। कर्म मतलब आपने जो काम किया आप उस जाति से हैं, और अब धीरे धीरे फिर इसको वर्ण कर दिया गया कि अब आपका जन्म जहाँ पे होगा आप उस जाति से होंगे। तो अब भाई ऐसी जाति व्यवस्था तो उन्होंने बना दी, तो अब जाति व्यवस्था है, अब ज़रूरी थोड़ी है कि हर लोग हर हर इंसान अच्छा होगा, कुछ लोग ख़राब हरकतें भी करेंगे, कुछ लोग ख़राब भी होंगे। तो जाति पंचायत बनाया जिसमें जो बड़े बूढ़े लोग होते थे उन्होंने कुछ नियम कानून तय कर दिए। आज के समय में देखते चोरी नहीं कर सकते आप, किसी को मार नहीं सकते आप, किसी का सामान नहीं उठा सकते, क्योंकि गलत बात है, इसके खिलाफ एक नियम है, आप अगर ऐसी कोई हरकत करोगे तो आपको सज़ा मिलेगी। इसी प्रकार उस टाइम पे भी होता था कि लोगों ने नियम कानून बना दिए और सजाएं शुरू कर दी कि ठीक है, और लोग उनको मान लिया करते थे क्योंकि बड़े बुजुर्ग अगर ऐसी कोई बातें कर रहे हैं तो अच्छी बात होगी। फिर आता है क्षेत्र और साम्राज्य। तो हम यहाँ पे देखेंगे कैसे नए नए राजवंश बने, कैसे नए शाह, जैसे आपने देखा होगा खिलजी, पद्मावत में भी आपने खिलजी शब्द सुना होगा, या फिर आपने चौहान, चौधरी ये सब लोगों के बारे में सुना होगा, मुगल साम्राज्य हो गया, सल्तनत, चोल, तुगलक, इन सब के बारे में सुना। तो इन सब का अपना नियम शासन होता है, इन सब कुछ अपने तरीके से करता है। तो हम उसी के बारे में जानेंगे आगे के चैप्टर्स में कि कौन कौन। इसमें आपको अपने आपको मैंने बताया था कि हम सिलेबस में कि मुग़ल साम्राज्य के बारे में पढ़ेंगे कि वो कैसे आए, कौन थे वो लोग, कहाँ से आए। तो ये चीज़ें वैसे ही पता लगेगी कि बाकी भी और भी जो राजा वगैरह उनका क्या इतिहास रहा है। भाषा और क्षेत्र, जैसे कि यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया अमीर खुसरो, क्योंकि आपसे क्वेश्चन आ सकता है तो प्लीज़ ध्यान दीजिए कि हर इस देश में यानी भारत देश में हर क्षेत्र में अपनी भाषा है, तो आप और, और हर भाषा की अपनी संस्कृति है। आप सोचिए कि अगर आप यूपी से हैं और आप यूपी के मेरठ वगैरह वाले हिस्से में रहते हैं तो वहाँ की भाषा कितनी अलग होगी जो यूपी बिहार की तरफ लगा होगा वहाँ की भाषा से, या जो यूपी उत्तराखंड की तरफ लगा हुआ होगा उसकी भाषा मध्य प्रदेश के लगे हुए यूपी से कितनी अलग होगी, या फिर राजस्थानी भाषा मध्य प्रदेश से अलग है, मुंबई की भाषा दिल्ली की भाषा से अलग है, या बंगाली भाषा पंजाबी भाषा से अलग है। तो आप देख रहे हैं हमारे दक्षिण भारत की भाषाएं कितनी अलग अलग हैं। तो ये चीज़ आप देख रहे हैं कि इन सब की अपनी संस्कृति भी है। तो वो यही प्रकार हमें देखना है कि कौन से लोग कौन सी भाषाएं अपने साथ लाए और इनका विकास कैसे हुआ। फिर हम देखेंगे पुराने और नए धर्म आगे के चैप्टर्स में। पुराने और नए, पुराने धर्मों में एक्चुअली जब भारत में कोई भी दूसरा शासक नहीं था तो उस समय पुराने धर्म ऐसा कहा जाता था कि हिंदू धर्म सबसे पुराना धर्म था। तो अब नए धर्मों में हम देखेंगे कैसे इस्लाम आया, बुद्ध धर्म, जैन धर्म, ये सब बारे में हम जानेंगे। और यहाँ पर कुछ चीज़ें देखो कि धर्म धर्म का जो रिलेशन है वो अक्सर स्थानीय समुदायों के सामाजिक और आर्थिक जीवन से भी बहुत प्रभावित होता है। जैसे बुद्ध धर्म जो बना, वो आपको महात्मा बुद्ध की स्टोरी पता होगी कि उन्होंने रास्ते में एक बार तीन ऐसे लोगों को देख लिया था जिनसे उन्होंने जीवन जीने की इच्छा उनकी ख़त्म हो गई। तो फिर उन्होंने सोचा कि क्यों ना मैं भगवान की भक्ति करूँ, ऐसे जीवन को त्याग दूँ जिसमें सिर्फ दुख हो। तो ये चीज़ें दिखाती है कि कैसे नए धर्मों का विकास भी हो सकता है। और इस समय हिंदू धर्म में खुद बड़े बड़े मंदिर बनाए जाते थे, नए नए राजा आकर बहुत सुंदर चीज़ें वो बनाते थे, नए रूल होते थे, पंडित वगैरह के नए नियम बनते थे। ये भी धर्मों के बारे में बताता है। इसी प्रकार भारत में इस्लाम किस प्रकार आया, कौन इसको लाया, इसके लिए इसके रूल्स एंड रेगुलेशंस कौन सेट करेगा, ये सब चीज़ें हैं। तो इस्लाम धर्म के बारे में हम थोड़ा पढ़ लेते हैं कि इनका जो पवित्र ग्रंथ होता है वो कुरान, और ये सिर्फ अल्लाह को मानते हैं। चलिए हम देख लेते हैं लास्ट टॉपिक, समय और ऐतिहासिक काल। तो इसमें जो ब्रिटिश लोग थे, ठीक है, आपको पता है भारत में अंग्रेज आए, उन्हें ब्रिटिश कहा जाता है। तो उन्होंने तीन तरीके से भारत के इतिहास को बांटा, हिंदू धर्म, मुस्लिम धर्म और ब्रिटिश। क्योंकि उस समय अगर हिंदू धर्म का मतलब उस टाइम हिंदू राजाओं का ज़्यादा वहाँ पर था अधिकार, फिर इस्लाम धर्मों के साथ भी ऐसा ही हुआ, क्योंकि मुस्लिम धर्म हुआ तो इस्लाम इस्लामिक या मुस्लिम राजा ज़्यादा थे, फिर ब्रिटिश का काल आता फिर लेकिन आधुनिक इतिहासकार जो होते हैं, जिन्होंने आपकी किताबें लिखी या और भी पुराने लोग, उन्होंने कहा कि नहीं, प्राचीन, मध्यकाल और आधुनिक, ये तीन तरह का इतिहास होता है। हमें हिंदू मुस्लिम वगैरह नहीं देखना है इसमें, हमें इस प्रकार से पढ़ाई करनी है। अच्छे, तो ये आपका यहाँ पर सिलेबस ख़त्म होता है, सॉरी चैप्टर ख़त्म होता है। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो यानी चैप्टर टू में। लेकिन आपका काम है कि वीडियो को लाइक करना है, कमेंट शेयर ज़रूर करना है अपने दोस्तों में भी, और चैनल को सब्सक्राइब करना है। Thank you.